हलो गाईज, वेलकम बेक टू माई यूटूब चैनल, स्वागत करता हूँ फिर से एक और बार मेड़े यूटूब चैनल में यदि दोस्तो आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियो तो सब्सक्राइब करकर बेल आइकन को ओन कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो हमारे चैनल की आपको आगे भी मिल सकें तो दोस्तो आइए वीडियो स्टाट करते ह魚 तो इस वीडियो में आपको बताने वाला आओं कि कैसे आप अपने Paytm के पासवर्ड को नया बना सकते हो अगर आप भूल गयो अपने Paytm के Password तो चिंता करने की कोई बात नहीं इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने Paytm को Login कर पाओगे तो जैसा कि दोस्तों मैंने बता आया कि Paytm के Password कैसे आप करेट कर सकते हो नए तो इस वीडियो में आपको तीन step के ज़रे आपको पूरा process बता दूँगा कि कैसे आप अपने step number first की, तो step first में मैं आपको बताओंगा, आपको side में screen पर दो number show हो रहे हुआ है, इनमें से किसी पर भी एक number से call करना है, पुल करने के बाद आपको सिम्प्री करना होगा लेंग्वेजिस जूस कर लिजिए सिम्प्री आप से बोलेगा कि आप पैटेम के न्यू पासवट बनाना चाहते हो तो अहां कर दीजिए हां करने के बाद वो बोलेगा कि हम आपके इसी नंबर पर एक link send कर रहा है है तो link send करने के बाद क्या होता है तो बढ़ते है step number 2 की हो step number 2 में बताएंगे link जो आपके पास registered number पर आ जाएगा उसको आपको करना क्या है easily उस link को open कर लेना है open जैसे ही करोगे आप उस link पर जैसे click करोगे तो आपको एक interface देखने को मिलेगा वहाँ पर easily लिखा होगा create new password और नीचे लिखा होगा confirm password जो आप create password में डालोगो यह confirm password में डालना है आपको easily तो जैसे आप confirm password में डालोगे उसको तो आपको easily आपके पेटेम जो है आपको जो आप login कर जो भूल चुके थे आप password वह आसानी से आप दूसरा नया create कर सकते हो तो इस तरीके से आप अपने पेटेम का password easily बना सकते हो नया ओभी एक मिनिट में तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे हो तो करें शेर करें और अहां सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि एसी वीडियो में आपके लिए आगे भी बना सकूं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जानकारी के साथ हूं